Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे चाइनीज नया सबमरीन। एग्जैक्टली ये Nuclear Submarine था और ये पूरा डूब गया China के वाहन जो शिपयार्ड था वहाँ। क्या आपको पता है एग्जैक्टली क्या हुआ था या फिर कैसे हुआ था? सारा इन्फॉर्मेशन जो है इसी वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, शुरू करते हैं शुरू से। अचानक यूएस गवर्नमेंट के तरफ से एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया गया है मीडिया में, जिसमें कहा जा रहा है कि चाइनीज गवर्नमेंट का जो state of the art nuclear submarine कुछ दिन पहले चाइनीज गवर्नमेंट ने बनाया था, वो शिप जो है वो डूब गया। कहाँ डूब गया? वहाँ जो शिपयार्ड है वहाँ। तो यूएस गवर्नमेंट के तरफ से एक news को हाईलाइट किया गया, जिस news में कहा जा रहा है कि China का जो state of the art nuclear submarine था, ये कोई पुराना सबमरीन नहीं, ये नया सबमरीन है, वो अचानक से वहाँ जो शिपयार्ड है वहाँ डूब गया है। एग्जैक्टली ये सबमरीन डूबने के पीछे क्या रीज़न है, या फिर ये सबमरीन डूब गया ये कैसे पता चला? क्योंकि हम लोगों को पता है कि ऑलरेडी जो डेट कमिट किया जा रहा है उससे आज बहुत ही दिन हो गया और चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से कुछ भी हम लोग को बोला नहीं है। ऑन the other side आप पूछ सकते हैं कि भाई ये news यूएस को क्यों मिला? ऑब्वियसली यूएस और China का जो रिलेशन है ये आपको पता है। तो नो डाउट China के बारे में सबसे बेस्ट जो इन्फॉर्मेशन रखते हैं वो यूएस, और यूएस से ही ये इन्फॉर्मेशन हम सबको जानने को मिला है। एग्जैक्टली हुआ क्या था, हुआ क्या था ये किसी को पता नहीं, क्योंकि चाइनीज गवर्नमेंट जो है वो अपने तरफ से कुछ बोलता नहीं। जैसे कि आपको पता है चाइनीज China में क्या होता है ये भी हम लोग को पता नहीं चलता। ऑन the other side दुनिया में क्या चलता है ये चाइनीज जो सिटीजन्स है उन लोगों के पास भी पहुंचता नहीं। तो ऐसा एक चीज़ तो ये बहुत दिन से चल रहा है। China हमेशा ये जो सीक्रेट रहना या फिर सीक्रेट मेंटेन करना, सीक्रेसी मेंटेन करना, ये सब कुछ चलता ही रहता है। तो जो भी हुआ है एग्जैक्टली अभी क्या हुआ, China ने अपने तरफ से state of the art nuclear submarine बनाया था। इसको लेके एक टाइम में China बहुत हाईलाइटेड कर रहा था। At that point of time वो लोग कह रहे थे कि भाई हम लोग ये जो बना है ये बहुत ही बेस्ट है, ये है वो है, हम लोग ऐसे दुश्मन को देख लेंगे। तो जो भी है China ने अपने तरफ से ये क्लेम एक बार किया था। तो यूएस जो है यूएस इस पर नजर रख के बैठा था और कुछ दिन बाद देखा गया कि China अपने तरफ से इसको लेके कुछ नहीं बोल रहा है। तो यूएस अपने तरफ से थोड़ा सा रिसर्च किया और यूएस के पास एक डेटा आया, जिस डेटा के अनुसार कि ये जो सबमरीन है ये Nuclear Submarine, ये नया Nuclear Submarine है, ऐसा नहीं कि ये पुराना है, ये नया Nuclear Submarine पानी में डूब गया। अब ऐसे कैसे हो सकता है भाई पानी में डूब गया? या, या फिर आप कह सकते हैं कि भाई एक सबमरीन डूबा है तो क्या है, chinese navy का तो अगर काउंट देखे तो दुनिया में सबसे ज़्यादा है। chinese navy के पास वारशिप हो, सबमरीन हो, सब कुछ तो भर भर के है। तो एक सबमरीन डूबा उसमें क्या हुआ? ऑब्वियसली कुछ नहीं हुआ। आपको पता है एग्जैक्टली एक सबमरीन का कीमत क्या होता है? एग्जैक्टली जो ये सबमरीन के बारे में बात करें, ये Nuclear Submarine, इसको बनाने में China को लगभग एक से डेढ़ बिलियन डॉलर का खर्चा आया है। अगर इंडियन नेशनल रुपी में इसको कन्वर्ट करें तो लगभग अस्सी हज़ार करोड़ से एक लाख पचास हज़ार करोड़ तक खर्चा आया है ये सबमरीन को बनाने में। और अचानक से ये सबमरीन डूब गया। एग्जैक्टली इसका जो काम था ये कुछ किया भी नहीं और ये डूब गया। एग्जैक्टली इसके पीछे रीज़न क्या है? रीज़न सिर्फ China को पता है। ऑन the other side आप बोल ही सकते हैं कि भाई China को पूछो, ऑब्वियसली China के तरफ से अभी भी ये माना नहीं गया कि उन लोगों का जो सबमरीन है वो डूब गया। China कंप्लीटली इस बात पे साइलेंट है, जो भी बोला गया है वो यूएस के तरफ से, on the other side US government के अगेंस्ट में China के भी कोई भी मतलब गवर्नमेंट ऑफिशियल का कुछ बयान अभी तक नहीं है। तो ये सब सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हो कि भाई China इतना सब कुछ छुपाता क्यों है, एग्जैक्टली जो है है, अगर डूब गया तो भाई डूब गया बोल दो। तो इसके पीछे भी बहुत सारा रीजन है। पहला जो रीज़न है वो है China का इमेज। जो हम लोग देखते हैं कि China हमेशा ये जो सुपर पावर का इमेज मेंटेन करता है, तो ये जो इमेज है, अगर China बोलता है कि भाई हम लोग सुपर पावर है और हम लोग का पावर का ही एक पार्ट, हम लोग का जो सबमरीन है, जो Nuclear Submarine है, state of the art nuclear submarine, वो डूब गया, तो इसमें जो सुपर पावर का जो पावर है उसमें थोड़ा सा क्वेश्चन अराइज हो ही सकता है। दूसरा जो पॉइंट है कि आज के डेट में अगर हम लोग देखें, China दुनिया भर में अपना जो डिफेंस मटेरियल है या फिर जो वेपन्स है वो एक्सपोर्ट करता है। Afghanistan, Pakistan, Iran, Myanmar, Saudi Arabia, हर जगह China अपने तरफ से ये जो डिफेंस मटेरियल है ये सब कुछ एक्सपोर्ट करता है। 2010 से 2020 तक अगर हम लोग देखें, इन एन एवरेज China हर साल डेढ़ बिलियन डॉलर का जो वेपन है ये एक्सपोर्ट करता है डिफरेंट कंट्रीज में, और इसके वजह से ही China एग्जैक्टली वेपन एक्सपोर्ट में फोर्थ पोजीशन होल्ड करता है। पहला है आपका यूएस, दूसरा रशिया, उसके बाद फ्रांस और उसके बाद China का नंबर आता है। तो अगर कोई भी कंट्री जो अपने तरफ से डिफेंस मटेरियल या फिर वेपन एक्सपोर्ट करता है, at that point of time वो लोग बोले कि भाई हम लोग का कंट्री का खुद का हम लोग का जो सबमरीन है वो डूब गया, हम लोग सोच रहे थे कि ये स्टेट ऑफ the art होगा, ये होगा वो होगा, हम लोग का जो सबमरीन है ये कर लेगा वो कर लेगा, ऑन the other side हम लोग का खुद का सबमरीन डूब गया, तो आप क्या जाएंगे उसके पास कोई भी वेपन खरीदने? आज के डेट में जो कंट्री को China अपने तरफ से ये जो वेपन है या फिर ये जो डिफेंस मटेरियल है ये एक्सपोर्ट करता है, जब वो बात उन कंट्रीज को पता चलेगा at that point of time वो लोग भी एक बार सोचेगा भाई China के से क्या सामान लेना, भाई इसका तो क्वालिटी देखने को मिला, वो लोग अपना जो सबमरीन है वो बचा नहीं पाया, क्या हम लोग को दूसरा सामान बेचेगा। हम लोग दूसरा कंट्री के पास जाते हैं और सेम सामान खरीदते हैं, हो सकता है कि हम लोग को थोड़ा सा ज़्यादा पैसा लगे, ऑन the other side जो सामान है वो भाई हम लोग को अच्छा क्वालिटी सामान मिलेगा। तो ऑब्वियसली ये बात आगे अगर आ जाता तो China का जो इमेज है वो भी खराब होता, साथ ही साथ China का जो एक्सपोर्ट है वेपन एक्सपोर्ट उस पर भी इफेक्ट पड़ता, जिसके वजह से चाइनीज गवर्नमेंट ने अपने तरफ से ये बात कंप्लीटली छुपा के रख दिया। तो अब जो क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई अगर ये Nuclear Submarine था तो नो डाउट इसमें यूरेनियम था, जब ये डूबा तब at that point of time यही सबमरीन में यूरेनियम था, तो इसका एग्जैक्टली इफेक्ट क्या है? जो ये तो ऑलरेडी डूब गया है, इसमें घुस गया है पानी, अब ये जो यूरेनियम है ये क्या अभी भी प्रोटेक्टेड है या फिर इसका जो इफेक्ट है वो पानी में फैलने लगा है? ऑन the other side आजू बाजू जो एरिया है या फिर जो पानी जिस जहाँ जहाँ जा रहा है उस एरिया में इसका इफेक्ट क्या स्टार्ट हो गया है या फिर एग्जैक्टली इसका क्या हालत में है। अगर हम लोग इस बारे में जानना चाहें तो हम लोग के पास अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि ये बात सिर्फ चाइनीज़ गवर्नमेंट को पता है और चाइनीज़ गवर्नमेंट के अनुसार कोई सबमरीन डूबा ही नहीं है।
ऑन द अदर साइड एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई ये Nuclear Submarine था तो हो सकता है कि इसमें जो मिसाइल्स थे उसमें न्यूक्लियर वारहेड लगा हुआ था। At that point of time अगर ये डूबा है तो साथ में सबको लेके ही डूबा है। अब जब ये डूब ही गया है उस टाइम में वो मिसाइल्स का अगर न्यूक्लियर वारहेड लगा हुआ है तो उसका एग्जैक्टली क्या कंडीशन है या फिर इसका क्या इफेक्ट है, इसका जो पोस्ट इफेक्ट है हो सकता है कि आगे जाके ये बहुत ही ख़राब या फिर ख़तरनाक हो, या फिर हो सकता है कि इसका जो इफेक्ट है ये China में स्टार्ट ही हो गया है जो हम लोग को अभी पता नहीं एग्जैक्ट ये क्या कंडीशन में है ये किसी को पता नहीं एक्सेप्ट China. China अपने तरफ से ये बात कभी भी पब्लिक नहीं करेगा। तो चलिए अब बात करते हैं कैपिटल सी टू, मतलब China का छुपाना। अगर China का ये जो हैबिट है भाई हर किसी इंसिडेंट को वो छुपा देते हैं, दुनिया के सामने नहीं लाता है, तो ये जो इंसिडेंट है ये बहुत पहले से ही है। आज के डेट में अगर आप China के सिटीजन हैं, अगर आप अपने इंटरनेट में कहीं भी जाके शी जिनपिंग टाइप करते हैं, उसके बाद आप अगर आप कोई भी एक नेगेटिव या फिर कोई भी एक पॉजिटिव सेंटेंस टाइप करते हैं, at that point of time आप China का जो रैडर है उसमें आ गया है। अगर आप कोई नेगेटिव सेंटेंस टाइप करते हो at that point of time आप रैडर पे आ जाते हैं और हो सकता है कि आपके घर के दरवाजे में कुछ देर बाद बेल बजे और चाइनीज़ जो अथॉरिटी है वो आपको बोलेगा भाई आप शी जिनपिंग के बारे में ये नेगेटिव ये सब क्यों ढूंढ रहे हो, क्या नहीं, या फिर चलिए आप हम लोगों के साथ चलिए। ऑन द अदर साइड अगर आप पॉजिटिव ट्राई करते हैं तो आपका लाइफ में कुछ पॉजिटिव हो सकता है, मगर पॉजिटिव होने का कुछ चांसेस मुझे नहीं लगता कि China में है। हो सकता है कि आपके घर में कोई बेल ना बजाए। तो ऐसा ही एक एनवायरनमेंट में चाइनीज जो सिटीजन है वो लोग अपने तरफ से अपना जो लाइफ है वो स्पेंड कर रहे हैं। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग पास्ट में देखें, China का एक इकोनॉमिक्स था, वो अपने तरफ से अपना एक क्लोज ग्रुप वी चैट, जैसे हम लोग यहाँ व्हाट्सअप यूज़ करते हैं वहाँ एग्जैक्टली वो लोग अपना यूज़ करते हैं जो है वी चैट। तो ये वी चैट में वो लोग अपने तरफ से वो इकोनॉमिक्स ने लिखा था कि भाई अभी जो शी जिनपिंग है उसके टाइम में China का जो इकोनॉमी है वो कुछ ज़्यादा ही सफ़र कर रहा है। कुछ दिन बाद वो जो इकोनॉमिस्ट है वो गायब हो गया है, किसी को भी पता नहीं वो कहाँ गया है, उसको पूरा घुमा दिया है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग पास्ट में भी देखें, China का ये जितना भी साइंटिस्ट है जो लोग कोई भी सामान डेवलप करते हैं, आज के डेट में अगर हम लोग वो साइंटिस्ट को देखें जो लोग ये सबमरीन डेवलप किए थे, हो सकता है कि वो लोग भी गुम गए हैं और किसी के उन लोगों के बारे में कुछ पता ही नहीं। ऐसा पहली बार नहीं, China में ये होता ही रहता है कि अगर आप कुछ गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बोल देते हो या फिर अगर आप ऐसा कुछ बोलते हो जो चाइनीज़ गवर्नमेंट को या फिर अथॉरिटी को पसंद नहीं, या फिर अगर आप कुछ गलती कर देते हो, आपसे कुछ गलती हो जाता है जिसके वजह से China को मेजर कुछ प्रॉब्लम फेस करना पड़े। अगर ये एक जो सबमरीन का बात है, अगर ये डूबा है तो at that point of time obviously Chinese government ने अपने तरफ से रिसर्च भी किया होगा कि क्यों डूबा है और कौन इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है, कौन ये टेक्नोलॉजी को मतलब डेवलप करके China में ये कर रहा था। तो at that point of time मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ ये लोग जो है ये लोग China से गुम हो गया है। कहाँ गुम हो गया है, कहाँ गया है, क्या गया है, किसी को कुछ पता नहीं, सिर्फ पता है चाइनीज़ अथॉरिटी को, और चाइनीज़ अथॉरिटी कभी भी अपने तरफ से मुंह नहीं खोलता है। This is the best part of there. अगर उन लोगों को लगता है कि भाई ये ऐसा है तो ऐसा ही है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए China को अगर सच में ये सबमरीन डूब गया है तो China को एक ह्यूज लॉस हुआ है, क्योंकि प्रेजेंटली हम लोग को पता है चाइनीज इकोनॉमी जो है वो सफर कर रहा है। ऑन द अदर साइड इसका इफेक्ट नो डाउट जो चाइनीज जो ट्रेड होता है, जो डिफेंस रिलेटेड या फिर वेपन्स ट्रेड होता है, उस पर इसका इफेक्ट आएगा और हो सकता है कि आगे जाके China को इस चीज़ को लेके और भी कुछ प्रॉब्लम फेस करना पड़े, बिकॉज अगर ट्रेड घट जाएगा at that point of time Chinese economy में और भी ज़्यादा इसका इफेक्ट आएगा। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P L में जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब भी सब्सक्राइब करें जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ आपको बहुत सारा इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उसके, उससे क्या होगा, आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। आज ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।